नमस्कार, daily pcs gk में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं अभ्यास प्रश्न से। हमारा प्रश्न था, विश्व एन जी ओ दिवस कब मनाया जाता है? आपके विकल्प थे ए पच्चीस फरवरी, बी छब्बीस फरवरी, सी सत्ताईस फरवरी या फिर डी अट्ठाईस फरवरी। इसका सही उत्तर है विकल्प सी सत्ताईस फरवरी। प्रत्येक वर्ष सत्ताईस फरवरी को विश्व एन जी ओ दिवस मनाया जाता है। यह नवासी से अधिक देशों और छह महाद्वीपों में मनाया जाता है। इसकी शुरुआत दो हज़ार चौदह में अंतर्राष्ट्रीय कैलेंडर दिवस के रूप में की गई थी। विश्व एन जी ओ दिवस एक अंतर्राष्ट्रीय दिवस है जो सभी गैर सरकारी और गैर लाभकारी संगठनों और उनके पीछे के लोगों को पहचानने और सम्मान करने के लिए समर्पित है। इसकी थीम मानव अधिकार को आगे बढ़ाने और सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने में गैर सरकारी संगठनों यानी एनजीओज की भूमिका और प्रभाव है। एन जी ओ का अर्थ गैर सरकारी संगठनों से है। यह एक ऐसा संगठन होता है जो सरकार और व्यवसाय के लाभ के लिए कार्य नहीं करता, बल्कि जनसेवा ही इसका उद्देश्य होता है। इस दिवस का वैश्विक उद्घाटन समारोह फिनलैंड के विदेश मंत्रालय द्वारा सत्ताईस फरवरी दो हज़ार चौदह को हेलसिंकी, फिनलैंड में आयोजित किया गया था। चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। सेशन का पहला प्रश्न है, हाल ही में नारियल उत्पादों के व्यापार और विपणन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहां आयोजित किया गया? आपके विकल्प हैं A Goa, B Hyderabad, C Visakhapatnam या फिर डी तिरुवनंतपुरम। इसका सही उत्तर है विकल्प बी हैदराबाद। हाल ही में नारियल उत्पादों के व्यापार और विपणन पर दो दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन हैदराबाद में हुआ। यह आयोजन नारियल विकास बोर्ड अंतर्राष्ट्रीय नारियल समुदाय के सहयोग से कर रहा है। आई सी सी के दो हज़ार बीस के आंकड़ों के अनुसार वैश्विक उत्पादन में तीस दशमलव नौ तीन प्रतिशत हिस्सेदारी के साथ भारत दुनिया का सबसे बड़ा नारियल उत्पादक देश है। इसके बाद इंडोनेशिया और फिलीपींस का स्थान है। भारत उत्पादकता के मामले में वियतनाम के बाद दूसरे स्थान पर है। आइए जानते हैं नारियल विकास बोर्ड के बारे में। यह एक सांविधिक निकाय है। इसकी स्थापना बारह जनवरी उन्नीस सौ इक्यासी में हुई थी। यह कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के अधीन स्थापित है। इसका उद्देश्य देश में नारियल की खेती और उद्योग के एकीकृत विकास और नारियल उत्पादकता और उत्पादों के विविधीकरण को बढ़ाना है।
इसका मुख्यालय कोची यानी केरल में है। इसके क्षेत्रीय कार्यालय कर्नाटक के बेंगलुरु, तमिलनाडु के चेन्नई, असम के गुवाहाटी एवं बिहार के पटना में हैं। अगला प्रश्न, देश के किस राज्य में देश का पहला Marina बनाया जाएगा? आपके विकल्प हैं A Odisha, B Tamil Nadu, C Karnataka या फिर डी छत्तीसगढ़। इसका सही उत्तर है विकल्प सी कर्नाटक। हाल ही में कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने कहा कि राज्य में देश का पहला Marina बनाया जाएगा। यह Marina कर्नाटक के उडुपी जिले के बिंदूर में बनाया जाएगा। इसका उद्देश्य राज्य में तटीय क्षेत्रों में पर्यटन को बढ़ावा देना है। आइए अब जानते हैं कि Marina क्या है। इन्हें समुद्री पर्यटन से संबंधित विशेषताओं के रूप में जाना जाता है। ये छोटी नावों व नौकाओं आदि के जरिए आनंद के लिए विशेष रूप से डिजाइन की गई जगह या बंदरगाह होते हैं। ये वाणिज्यिक बंदरगाहों से अलग होते हैं जो लोगों को आरामदायक पर्यटन की सुविधा प्रदान करते हैं। ये छुट्टियों या अवकाश आदि के दौरान लोगों को सुखद प्रवास सुलभ कराते हैं। अगला प्रश्न, नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन ने कहां पर चौंतीसवें C I S O deep dive training programme का आयोजन किया है? ए नई दिल्ली, बी बेंगलुरु, सी अहमदाबाद या फिर डी कोलकाता। इसका सही उत्तर है विकल्प D Kolkata. National e governance division ने कोलकाता में चौंतीसवें C I S O deep dive training programme का आयोजन किया। इसका उद्देश्य साइबर सुरक्षा के प्रति जागरूकता उत्पन्न कर भारत स्थित सरकारी संगठनों में एक सशक्त व मजबूत साइबर इकोसिस्टम विकसित करना। यह कार्यक्रम साइबर सुरक्षित भारत पहल के तहत आयोजित किया गया है। इसमें सरकारी और निजी दोनों क्षेत्रों के विशेषज्ञों ने हिस्सा लिया। चलिए जानते हैं साइबर सुरक्षित भारत पहल के बारे में। इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा वर्ष दो हज़ार अठारह में लॉन्च किया गया। इस पहल का मकसद साइबर अपराध के बारे में जागरूकता फैलाना और सभी सरकारी विभागों में मुख्य सूचना सुरक्षा अधिकारियों एवं सूचना प्रौद्योगिकी अधिकारियों की क्षमता निर्माण करना। अगला प्रश्न, हाल ही में किस राज्य में मंदिर ने उत्सव के लिए रोबोट हाथी को तैनात किया है? A Kerala, B Telangana, C Tamil Nadu या फिर डी आंध्र प्रदेश। इसका सही उत्तर है विकल्प ए केरल। पहली बार केरल के मंदिर ने उत्सव के लिए रोबोट हाथी को तैनात किया है। आपको बता दें कि यह हाथी मंदिर समिति को पेटा इंडिया ने भेंट किया है। इस मैकेनिकल हाथी की ऊंचाई साढ़े दस फीट है और इसका कुल वजन आठ सौ किलो है।
इस हाथी पर चार लोग सवार हो सकते हैं। इस हाथी की सूंड, सिर, आंखें और कान इलेक्ट्रिक तरीके से संचालित होती हैं। इस हाथी को इरांजा द पिल्ली रमन नाम दिया गया है। इसके इस्तेमाल से मंदिरों में होने वाले समस्त आयोजनों को क्रूरता मुक्त तरीके से आयोजित किया जा सकेगा। अगला प्रश्न, अटाकामा रेगिस्तान किस देश में स्थित है? A Brazil, B Mongolia, C Botswana या फिर डी चिली। इसका सही उत्तर है विकल्प डी चिली। हाल ही में Atacama large millimetre sub millimetre array software और हार्डवेयर अपग्रेड प्राप्त करने के लिए तैयार है, जो इसे पहले से कहीं अधिक डेटा एकत्र करने और तेज छवियों को कैप्चर लेने में मदद करेगा। यह अल्बा यानी ए एल एम ए उत्तरी चिली के अटाकामा रेगिस्तान में स्थित है। यह एक रेडियो टेलीस्कोप है जिसमें छाछठ एंटीना शामिल हैं। आइए जानते हैं अटाकामा मरुस्थल के बारे में। यह मरुस्थल दक्षिण अमेरिका में स्थित एक लगभग शुष्क पठार है। इसका विस्तार एंडीज पर्वतमाला के पश्चिम में महाद्वीप के प्रशांत तट पर लगभग एक हज़ार किलोमीटर की दूरी तक है। नासा, नेशनल जियोग्राफिक तथा अन्य कई प्रकाशनों के अनुसार यह दुनिया का सबसे शुष्क मरुस्थल है। अगला प्रश्न, प्रसिद्ध फुटबॉलर लियोनेल मेसी किस देश से संबंधित हैं? A Brazil, B Argentina, C Spain, D पुर्तगाल। इसका सही उत्तर है विकल्प बी अर्जेंटीना। अर्जेंटीना के दिग्गज फुटबॉलर लियोनेल मेसी ने दो हज़ार बाईस के लिए सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी का पुरस्कार जीता है। पहली बार मेसी ने दो हज़ार उन्नीस में सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का पुरस्कार जीता था। हालांकि इस अवार्ड के लिए फ्रांस के एम्बाप्पे को भी पुरस्कार के लिए नॉमिनेट किया गया था। महिला वर्ग में स्पेन की अलेक्सिया पुटेलस ने यह अवार्ड जीता है। इसके अलावा अर्जेंटीना के मुख्य कोच लियोनेल स्कालोनी ने सर्वश्रेष्ठ पुरुष कोच का पुरस्कार जीता। एमिलियानो मार्टिनेज ने सर्वश्रेष्ठ पुरुष गोलकीपर का पुरस्कार जीता। अर्जेंटीना के प्रशंसकों ने पहली बार सर्वश्रेष्ठ प्रशंसक का पुरस्कार जीता। गौरतलब है कि अर्जेंटीना ने कतर में आयोजित फीफा विश्व कप दो हज़ार बाईस फ्रांस को हराकर जीता था। फीफा विश्व कप विश्व में सबसे प्रतिष्ठित प्रतियोगिता है जो प्रत्येक चार वर्ष में आयोजित की जाती है। अगला प्रश्न, निम्न में से किस मंत्रालय ने जम्मू में पहली स्नो मैराथन का आयोजन किया है? ए पर्यटन मंत्रालय, बी संस्कृति मंत्रालय, सी शहरी विकास मंत्रालय या फिर डी पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय। इसका सही उत्तर है विकल्प ए पर्यटन मंत्रालय। हाल ही में पर्यटन मंत्रालय द्वारा भद्रवाह जम्मू में पहली स्नो मैराथन का आयोजन किया गया था। इसका आयोजन भारत की आज़ादी के पचहत्तर वर्ष पूरे होने, जी ट्वेंटी भारत अध्यक्षता, देखो अपना देश, युवा पर्यटन क्लब और फिट इंडिया मूवमेंट के क्रम में किया गया है। इसका उद्देश्य देश भर में यात्रियों को रोमांच के शौकीनों में स्नो मैराथन जैसे रोमांचकारी खेलों के लिए खेल भावना का संचार करना है। मैराथन में देश भर से एक सौ तीस धावकों ने हिस्सा लिया है। अगला प्रश्न, वुमेन ट्वेंटी ग्रुप की स्थापना कब हुई थी? ए दो हज़ार चौदह, बी दो हज़ार पंद्रह, सी दो हज़ार अठारह या फिर डी दो हज़ार बाईस। इसका सही उत्तर है विकल्प बी दो हज़ार पंद्रह। भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के तहत डब्ल्यू ट्वेंटी की पहली बैठक का आयोजन किया जा रहा है। यह बैठक सत्ताईस से अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार तेईस तक औरंगाबाद, महाराष्ट्र में की जा रही है। इसकी थीम महिलाओं के नेतृत्व वाले विकास के लिए लैंगिक समानता, निष्पक्षता और गरिमा की खोज है और लैंगिक विचारों को जी ट्वेंटी चर्चाओं में मुख्य धारा में शामिल किया जाए। आइए जानते हैं डब्ल्यू ट्वेंटी यानी महिला ट्वेंटी ग्रुप के बारे में। यह जी ट्वेंटी का एक आधिकारिक इंगेजमेंट ग्रुप है। इसकी स्थापना दो हज़ार पंद्रह में तुर्की की अध्यक्षता के दौरान की गई थी। इसका उद्देश्य दुनिया भर में महिलाओं की स्थिति को बेहतर करने के लिए समाधान प्रदान करेगी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा दक्षिण पूर्व एशियाई देश लैंडलॉक्ड यानी स्थलाबद्ध है? A Laos, B Cambodia, C Vietnam या फिर डी थाईलैंड। इसका सही उत्तर है विकल्प ए लाओस। आइए जानते हैं लाओस के बारे में। यह दक्षिण पूर्व एशिया में एकमात्र स्थलाबद्ध देश है, अतः विकल्प ए सही है। इसकी राजधानी व्यांगचान है। यह वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में फ्रांसीसी शासन की समाप्ति के बाद स्वतंत्र हुआ है। यह वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में दक्षिण पूर्व एशियाई देशों के संगठन आसियान का तथा वर्ष दो हज़ार तेरह में विश्व व्यापार संगठन यानी डब्ल्यू टी ओ का सदस्य बना। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने संविधान सभा को हिंदुओं का निकाय कहा? A Winston Churchill, B Granville Austin, C Lord Viscount या फिर डी वॉरेन हेस्टिंग्स। इसका सही उत्तर है विकल्प C Lord Viscount. Lord Viscount ने भारतीय संविधान की आलोचना करते हुए संविधान सभा को हिंदुओं का निकाय कहा क्योंकि इसमें हिंदुओं का प्रभुत्व था। इसी प्रकार विंस्टन चर्चिल ने टिप्पणी की कि संविधान सभा ने भारत के केवल एक बड़े समुदाय का प्रतिनिधित्व किया। ब्रिटेन के संविधान विशेषज्ञ ग्रैनविल ऑस्टिन ने कहा कि संविधान सभा एक दलीय देश का एक दलीय निकाय है और सभी ही कांग्रेस हैं और कांग्रेस ही भारत है। चलिए अब नजर डालते हैं आज के अभ्यास प्रश्न पर। अभ्यास प्रश्न है, शून्य भेदभाव दिवस कब मनाया जाता है? ए एक मार्च, बी दो मार्च, सी तीन मार्च, डी चार मार्च। इस अभ्यास प्रश्न का सही उत्तर कमेंट्स बॉक्स में देना ना भूलें। मिलते हैं नए सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार।